Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 25 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि बीते महीने जारी दुनिया के पाँच सौ सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में भारत का जो परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर है वो कौन से स्थान पर रहा था। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर था तिरसठवां स्थान। ठीक है, अब बात करते हैं देखिए आज की करंट अफेयर की। पहला क्वेश्चन देखिएगा, 24 दिसंबर 2020 को केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्री जो नितिन गडकरी है, इन्होंने किस राज्य में 18 राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपका राजस्थान। देखिए हाल ही में राजस्थान में जो है टोटल 18 राजमार्ग परियोजनाओं का यहाँ पर उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है, जो हमारे वर्तमान में राजमार्ग और सड़क परिवहन मंत्री है नितिन गडकरी, इनके द्वारा। यहाँ पर देखिएगा, इनके तहत जो है राजस्थान में लगभग 1127 किलोमीटर की सड़कों की निर्माण किया जाएगा, जिसके लिए टोटल यहाँ पे 8341 करोड़ रुपए के निर्माण मूल्य को मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, हमने राजस्थान की बात की, थोड़ा सा यहाँ पे राजस्थान के बारे में भी जान लेते हैं। सबसे पहले इसकी बॉर्डर शेयरिंग की बात करें तो मैप के अंदर तो ये है आपका राजस्थान, जिसकी सीमाएं यहाँ पर देखिएगा गुजरात के साथ लगती है, इधर यहाँ पे मध्य प्रदेश के साथ लगती है, इसके अलावा उत्तर प्रदेश, यहाँ पर हरियाणा और यहाँ पर पंजाब जो है इनके साथ भी ये अपनी सीमा शेयर करता है। तो ये तो हो गए यहाँ पर बॉर्डर शेयरिंग की बात। इसके अलावा इसके अगर इस्टेब्लिश की बात करते हैं तो इसका गठन किया गया था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में। कैपिटल जयपुर है। वर्तमान में जो गवर्नर इसके वो है कलराज मिश्र। सीएम यहाँ पे अशोक गहलोत है वर्तमान में, और राज्यसभा सीटों की संख्या यहाँ पे 10 है और लोकसभा सीटों की संख्या यहाँ पर 25 है राजस्थान में। ये हो गया राजस्थान के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डायरेक्ट टू होम जो डीटीएच है इसके प्रसारण सेवाओं के लिए संशोधित दिशा निर्देशों को हाल ही मंजूरी दी है। अब यहाँ पर डीटीएच में कितना प्रतिशत प्रत्येक निवेश, प्रत्यक्ष निवेश, विदेशी निवेश जो है जिसको शॉर्ट में एफडीआई कहते हैं, ठीक है, इसको मंजूरी दी गई है। तो देखिए यहाँ पर जो नए दिशा निर्देश जारी किए गए डीटीएच के लिए, उनके अनुसार अब जो डीटीएच के लिए जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई रखा गया है वो कितना करा गया है, 100% करा गया है। ये आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे आपको ध्यान रखना है जो अब एफडीआई कर दिया गया है इसके लिए वो कितना कर दिया गया है, हंड्रेड फीसदी कर दिया गया है। और यहाँ पर जो ये डीटीएच लाइसेंस है अब ये 20 साल के लिए जारी किया जाएगा, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। यहाँ पर मैंने एफडीआई की बात की, थोड़ा एफडीआई के बारे में बात करते हैं। ये एफडीआई होता क्या है, जिसको फुल फॉर्म होता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, ठीक है। यह एक समूह द्वारा किसी एक देश के व्यवसाय या निगम में स्थायी हितों को स्थापित करने के इरादे, इरादे से किया गया निवेश होता है। और यहाँ पर जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जिसे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो एफडीआई है ये आर्थिक विकास का एक प्रमुख वाहक और देश में आर्थिक विकास के लिए गैर ऋण वित्त का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। तो ये एफडीआई होता है। उसके बाद में हम बात करते हैं देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मनाने के लिए किस मंत्री के अधीन एक समिति का गठन किया जाएगा? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर अमित शाह के मतलब कि अध्यक्ष सदस्य अध्यक्षता में एक जो है समिति गठित की जाएगी जो एक सौ पच्चीसवीं जो जयंती मना मना रहे हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, इनके लिए। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा अमित शाह इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में भारत में किसने डिजी बॉक्स नामक एक डिजिटल एसेट मैनेजमेंट और स्टोरेज प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो ये किया है नीति आयोग ने। देखिए नीति आयोग ने अपना स्वदेशी एक जो है क्लाउड मतलब कि प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, जिसके ज़रिए अब आप जो है यहाँ पर अपने डेटा को ऑनलाइन क्लाउड जो है तरीके से स्टोर कर सकते हैं क्लाउड प्लेटफॉर्म पर। देखिए अभी जैसे कि आपको पता है कोई भी जैसे हम आजकल जितने भी जो डेटा होता है उसको ऑनलाइन जो है क्लाउड पर स्टोर करते हैं। ठीक है, जैसे कि अभी रिसेंटली इसके संदर्भ में गूगल ने जो है अभी एक अपनी नोट जो है न्यूज़ भी जारी की थी कि 21 जून 2021 से जो है जितना भी गूगल जो अनलिमिटेड फ्री फ़ोटो जो मतलब कि जो अनलिमिटेड जो क्लाउड स्टोरेज देता था, अब वो यहाँ पर इसने ख़त्म कर दिया है और यहाँ पर अनलिमिटेड अपलोड आप नहीं कर पाएंगे। इसी के संदर्भ में यहाँ पर देखिएगा इंडिया ने अपना खुद का जो है क्लाउड सर प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम क्या दिया गया है, डीजी बॉक्स इसको नाम दिया गया है, जो 15 अगस्त को लॉन्च किया जाना था लेकिन कुछ वजह से नहीं हो पाया और अभी इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा ये स्पेशली भारत स्वदेशी निर्मित है तो जो डेटा है वो भी इसमें सिक्योर होगा, तो इसका नाम ध्यान रखिएगा डीजी बॉक्स है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ओह मिजोरम का एक बुक है जिसका विमोचन किया है। यह बुक या पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका लेखन किया है जो यहाँ पर देखिएगा पी एस श्रीधरन पिल्लई है। ये मिजोरम के गवर्नर है वर्तमान में, पी एस श्रीधरन पिल्लई। ठीक है, इन्हीं के द्वारा ये ओह मिजोरम जो नामक ये टाइटल पुस्तक है इसको हाल ही में यहाँ पर लिखा गया था, मतलब कि विमोचित लिखा गया है, जिसका हाल ही विमोचन किसने किया है? उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी ने किया है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और विधानसभा के मौजूदा विपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक अयोध्या का विमोचन किया है? तो ये पुस्तक लिखी है माधव भंडारी ने लिखी है। देखिए माधव भंडारी के द्वारा लिखी गई ये अयोध्या नामक पुस्तक जो है इसका हाल ही में जो महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस, इन्हीं के द्वारा इसका विमोचन किया गया है। अयोध्या नाम से पुस्तक का आपको पता चल रहा है, जो ये पुस्तक है ये अयोध्या में राम मंदिर के लिए किए गए विरोध प्रदर्शनों को सारांशित करते हुए एक प्रमुख संदर्भ में दस्तावेजों के रूप में काम करेगी। तो इसी के संदर्भ में ये पुस्तक जारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र महिला और जिस सरकार ने भारत के पहले जेंडर डेटा हब की स्थापना के लिए हाथ मिलाया है? तो करेक्ट आंसर होगा केरल। केरल और जो संयुक्त राष्ट्र महिला है इसने हाल ही में जो है ये एक अपना मतलब कि समझौता किया है भारत के पहले जेंडर डेटा हब स्थापित करने के लिए केरल में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, 24 दिसंबर को पूरे भारतवर्ष में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को हर साल। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है और इसकी जो शुरुआत की गई थी 2000 में, सन 2000 में इसकी पहली बार इसको मनाया गया था, तब से ये हर साल जो है मनाया जाता आ रहा है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस है ये 15 मार्च को मनाया जाता है, यानी कि राष्ट्रीय उपभोक्ता जो दिवस है ये यहाँ पर 24 दिसंबर को मनाया जाता है और जो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस है ये 15 मार्च को मनाया जाता है। इस बार जो ये मनाया गया है इसकी थीम भी आप ध्यान रख लीजिएगा, स्थायी उपभोक्ता इस बार इसका विषय है जो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस है इसका, ठीक है। यहाँ पर इसका मनाने का मकसद यही है कि जो उपभोक्ताओं का जो अधिकार है उनका संरक्षण करने के मकसद से ही, उनके जो अधिकार की रक्षा है, रक्षा करने के मकसद से ही इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे इनमें से कौन से फुटबॉलर खिलाड़ी लीजेंड पेले को भी पीछे छोड़कर एक क्लब के लिए सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो करेक्ट आंसर आपका लियोनेल मेसी। देखिए लियोनेल मेसी जो है हाल ही किसी एक पर्टिकुलर क्लब के लिए सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये था पेले के नाम। किसके नाम? जो यहाँ पर संतोष सांतोस क्लब के जो मतलब कि खिलाड़ी हैं पेले, इनके नाम था पहले ये रिकॉर्ड, जो अब यहाँ पर आ चुका है जो मेसी है बार्सिलोना के, इनके पास, ठीक है। अभी रिसेंटली जो है यहाँ पर अब तक टोटल सात सौ उनचास मैचों में जो है मेसी ने टोटल 644 गोल किए हैं, जबकि यहाँ पर जो सांतोस के जो मतलब कि पेले हैं इन्होंने टोटल 656 मैचों में टोटल 643 में गोल किए हैं। तो ये ध्यान रख लीजिएगा। तो अब यहाँ पे आगे आ चुके हैं जो लियोनेल मेसी है बार्सिलोना के, ये इसमें आगे आ चुके हैं, ठीक है। ये बार्सिलोना के जो फुटबॉल क्लब है उससे खेलते हैं और स्पेन के प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस देश में रेडियो स्थित, किस देश में स्थित रेडियो दूरबीन ने सौरमंडल के बाहर से पहली बार रेडियो संकेत प्राप्त की का पता लगाया है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पर नीदरलैंड। देखिए नीदरलैंड जो है यहाँ के साइंटिस्टों ने अब पहली बार जो है एक संभवतः एक मतलब कि सौरमंडल के बाहर से स्थित ग्रह से आ रहे एक रेडियो संकेतों का पता लगाया है और ये संकेत इक्यावन प्रकाश वर्ष दूर स्थित ग्रह प्रणाली से आ रहे हैं, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। तो हाल ही जो नीदरलैंड स्थित रेडियो दूरबीन है जिसका नाम है लोफर, ठीक है, इसी का इस्तेमाल करके जो टाउ बूट्स तारे की जो प्रणाली से आ रहे जो सिग्नल्स हैं इनको यहाँ पे रिसीव किया गया है। तो ये यहाँ पे ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में समाचार में चर्चा समाचार में चर्चा में रहा सब सरफेस पोरस वेसल्स का संबंध किससे है? यहाँ पर देखिएगा सब सरफेस पोरस वेसल्स, जिसको शॉर्ट में एस एस पी वी कहते हैं, तो यहाँ पर देखिएगा इसका संबंध है लघु सिंचाई से। अभी क्या हुआ है कि जो आईआईटी दिल्ली है उसने ये सब सरफेस पोरस वेसल्स नामक एक लघु सिंचाई का एक नया मॉडल विकसित किया है, जो कि मुख्यतः थार रेगिस्तान में छोटी जोत वाले किसान हैं उनके लिए उपयुक्त होगा। इस पहल की शुरुआत खाद्य सामग्री की जो अनुपलब्धता, बच्चों में कुपोषण और ग्रामीणों की अक्षमता के मुद्दों पर ध्यान में रखकर की गई है। तो यहाँ पर ये एक नई जो है टेक्नोलॉजी है जिसका मकसद क्या है, जो जहाँ पर रेगिस्तान है, जहाँ पर जो मतलब कि खेती है, जहाँ पानी की कमी है, वहाँ पर इसको उपयोग करने के लिए विकसित की गई है। इस तकनीक के अंतर्गत देखिए ज़मीन पर बने टीलों पर शंकु के आकार वाले पात्रों को स्थापित किया जाता है। इससे घड़े द्वारा शुद्ध पानी प्रभावी ढंग से मिट्टी को सिंचित करता है। इस तरीके से ये टेक्नोलॉजी काम करती है और इसको विकसित किया है आईआईटी दिल्ली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दिसंबर 2020 में किस शिखर सम्मेलन के दौरान joint vision for peace prosperity and people दस्तावेज को अपनाया गया है? तो हाल ही में देखिए जो भारत और वियतनाम के प्रधानमंत्रियों के बीच में जो वर्चुअल शिखर सम्मेलन हुआ था उसी के बीच में ये यहाँ पर अपनाया गया है joint vision for peace prosperity and people दस्तावेज को अपनाया गया। ठीक है, भारत और वियतनाम के बीच में जो सम्मेलन हुआ था उसके दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस राज्य ने कस्बों और शहरों में दीनदयाल क्लिनिक्स खोलने की घोषणा की है? तो गुजरात सरकार ने जो जो वहाँ के जो राज्य जो राज्य के जो शहर और कस्बे हैं वहाँ पर ये दीनदयाल क्लिनिक्स खोलने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 22 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने किस संस्थान के शताब्दी समारोह को संबोधित किया है? तो हाल ही इन्होंने जो विश्व भारती विश्वविद्यालय है कोलकाता में, वहाँ पर जो है इन्होंने संबोधन किया था। ठीक है, नेक्स्ट जो आज की क्विज है इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन है कि 2023 में होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? जो भी करेक्ट आंसर है आपको लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।